अभी हम बनाएँगे मेथी के पत्तों से बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सा नाश्ता। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। आलू को छील लेंगे, धो लेंगे और काट लेंगे। यदि आलू को छीलने वाला आलू ना हो, छिलका सहित उसको काट लेंगे, धो लेंगे और एक्स्ट्रा पानी जो हो उसे पोंछ लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे मेथी। तो मेथी का जो पत्ता है ना, हमने अलग अलग कर लिया है और उसे ज़्यादा बारीक बारीक नहीं काटना है, बस उसको ना पत्ता सहित वैसे ही रहने देना है और धोकर हम डालेंगे आलू में। आलू मेथी एक प्लेट में रख लेंगे और मेरा प्लेट थोड़ा छोटा आ रहा था तो मैं एक बड़ा सा प्लेट में इसको डाल दूँगी। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, तो जैसे बारीक कटी हुई प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। धनिया पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डालेंगे। तो मैं ना कुटी हुई काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप स्वाद और सेहत को ध्यान में रखते हुए नमक ऐड करेंगे और हल्दी पाउडर डालेंगे। सब कुछ हम ऐड कर देंगे। इसमें एक से दो चम्मच ना सरसों तेल ज़रूर ऐड करेंगे, बहुत ही अच्छा बाइंडिंग आती है। इसके ऊपर से हम डालेंगे बेसन और एक कटोरी बेसन ऐड करेंगे और ढेर सारा धनिया का पत्ता ऐड करेंगे। थोड़ी सी आधी छोटी चम्मच आमचूर के पाउडर ऐड करेंगे और अब हम इसको मिक्स करेंगे बढ़िया से हाथों से। अभी आप देख सकते हैं। और पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि मेथी जब हम इसमें मिक्स करेंगे ना तो मेथी थोड़ा सा पानी इसमें से निकलेगा तो ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थोड़ी सी बेसन और ऐड करेंगे क्योंकि बेसन कम पड़ रहा था बाइंडिंग के लिए, तो बेसन डालकर फिर से हम मिला लेंगे। और यदि लगे कि अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रहा है तो एक चम्मच पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, एक से दो चम्मच पानी ऐड करेंगे और फिर से हम इसको हाथों से मिक्स करेंगे। चिली फ्लेक्स थोड़ी सी ऐड करेंगे। जब तक हम मिक्स कर रहे हैं तब तक हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है। कढ़ाई की जगह आप पैन ले सकते हैं और गर्म हो जाए तो इसमें सरसों तेल डालेंगे। सरसों बढ़िया से गर्म हो जाना चाहिए और फिर हम इसे एक एक करके तेल में डालते जाएँगे और थोड़ा सा इसका लेकर एक पार्ट और हाथों पर चिपटा कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं जितना बड़ा साइज छोटा साइज आप बना सकते हैं। और इसे हम बढ़िया से उलट पलट कर तलेंगे मीडियम फ्लेम पर। और इस नाश्तों को ना आप लंच बॉक्स में दे सकते हैं और शाम को जब चाय पे ये बनाते हैं ना चाय के लिए तो बहुत ही स्वाद आता है चाय पर। या फिर गेस्ट आए तो इस नाश्ते को बनाइए, वो बहुत पसंद आएगा उन्हें और उंगलियां चाटते रह जाएँगे सच में, बार बार खाना पसंद करेंगे इस नाश्ते को। तो जब भी आपको कुछ डिफरेंट खाने का मन करे ना तो इस नाश्ते को आप ट्राई कर सकते हैं, सच में बहुत ही मज़ेदार बनता है। यदि आपके घर में कोई मेथी नहीं खाना पसंद करता होगा ना तो वो भी इस नाश्ते को खाएंगे, तो ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं फिर से नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for full watch.